नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस YouTube channel पे। दोस्तों, ये जो चैनल है इसमें मैं आपको फॉर्म बताऊंगा कैसे कैसे आप स्टेप बाय स्टेप जो है भर सकते हैं। ये Recruitment Tetra Pak के तरफ से निकाला गया है, ठीक है। चलिए, और आपको इस रिक्रूटमेंट के बारे में ज़्यादा जानना है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। अप्लाई का प्रोसेस बहुत ही सिंपल है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे मिल जाएगा। यहाँ पर आपको अप्लाई नाउ का एक बटन दिखेगा, अप्लाई नाउ के बटन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे क्रिएट अकाउंट, अगर आपके पास ऑलरेडी यहाँ पे अकाउंट बना रखा है तो आप ईमेल आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन आपको अगर न्यू अकाउंट बनाना है तो क्रिएट अकाउंट का एक ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पे क्लिक करना है और इसको फॉर्म को भरना है। इसमें सिंपली आपको यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी, फिर से दोबारा वही ईमेल आईडी और यहाँ पे पासवर्ड। पासवर्ड डालते वक्त आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है कि पासवर्ड मिनिमम आपका एटलीस्ट सिक्स कैरेक्टर का जो है वो होना चाहिए, ठीक है। और इसमें एक न्यूमेरिक वर्ड होना चाहिए और एक सिंबल, जैसे कि at the rate, dot, hashtag वगैरह जो सिंबल होते हैं वो। सपोज़ मैं यहाँ पे एक पासवर्ड रखता हूँ, आप इसी टाइप से यहाँ पे पासवर्ड बना सकते हैं। मैं यहाँ पे रखता हूँ capital A at the rate, ठीक है, यहाँ पे ग्रीन होगा, एट द रेट मैंने रख दिया के और एक न्यूमेरिक दे दूंगा वन फाइव, ये न्यूमेरिक दे दिया और आगे आप जो भी है के यू एम ए आर, ये आपको इस फॉर्म में पासवर्ड डालना, ये पासवर्ड एक्सेप्टेड है, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे पासवर्ड डाल लें। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पहला नाम, फर्स्ट नेम, यहाँ पे आपको अपना दूसरा नाम, सॉरी फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, जो भी आपका टाइटल है, कुमार है, आ, जो भी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना कंट्री इंडिया चूज़ कर लेना है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे एक टिक करना है, यहाँ पे एक टिक करना है। उसके बाद इनको टर्म एंड कंडीशन यहाँ पे देखिए read and accept data statement, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ भी आपको जो है उनका टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा। वहाँ पे डाटा पे आप क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा एक फॉर्म आएगा जो एग्रीमेंट है कि जो वेबसाइट वगैरह का, इसको आपको एक्सेप्ट करना है। ये अगर आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो आपका फॉर्म जो है वो आगे नहीं बढ़ेगा, तो इसका जो है आप ज़रूर से ख्याल रखें। ये एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे क्रिएट अकाउंट का बटन है, वहाँ पे क्लिक कर दें आप। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे आपको ईमेल भी आ जाएगा कि आपने अपना प्रोफाइल जो है वो क्रिएट कर लिया है, ठीक है। अब बारी है हम जॉब कैसे अप्लाई करेंगे। तो ये जो जॉब अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपना डॉक्यूमेंट यानी कि आपको अपना रेज्यूमे यहाँ पे या फिर सीवी अपलोड करना है। रेज्यूमे बहुत अच्छा रहना चाहिए तो ही आपका ज़्यादा चांसेस है सेलेक्ट होने का। आपका जो भी रेज्यूमे में आपको आपका जो भी स्किल्स है, ठीक है, जो भी हॉबी है, ये सबको ज़रूर से मेंशन कीजिए। और यहाँ पे पीडीएफ के रूप में, डॉक्स के रूप में, पीपीटी के रूप में, जो भी आपको जिस भी फॉर्मेट में आपको सही लगे यहाँ पे उसको अपलोड कर दीजिए।
हो गया। ये अपलोड करने के बाद आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको दिखेगा। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपको आपका नाम डालना है, यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर डालना है, यहाँ पे जो सिटी में आप रहते हैं, रांची, गुजरात जो भी है, आप अहमदाबाद जो भी है वो डालिए। करेंट सिटी अभी आप कहाँ रह रहे हैं, और एक यहाँ पे करेंट कंपनी आएगा, इसमें आप फ्रेशर्स लिख दें, ठीक है, क्योंकि आप फ्रेशर्स हैं और ये जॉब फ्रेशर्स के लिए है, तो यहाँ पे आप फ्रेशर्स लिख दें। ये आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन हो गया। उसके बाद नेक्स्ट है प्रीवियस एम्प्लॉयमेंट, इसको आपको छोड़ देना है क्योंकि आप फ्रेशर थे, इसमें आपको कुछ नहीं करना है। और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे वो एक्सपीरियंस का डिटेल डाल सकते हैं। नेक्स्ट आएगा आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, इसमें आपको डालना है, क्या डालना है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे ऐड का एक ऑप्शन दिखेगा जहाँ पे आ, आपने क्या कर रखा है, जैसे कि डिप्लोमा कर रखा है मैकेनिकल में, B-tech कर रखा है, वो यहाँ पे डालिए। उसके बाद फिर आपने क्या कर रखा है, यहाँ पे आप अपना ब्रांच डाल दीजिएगा। ब्रांच डालने के बाद यहाँ पे आपने क्या कर रखा है, डिप्लोमा या फिर बैचलर डिग्री जो भी कर रखा है वो यहाँ पे मेंशन कर दें। आपका इंस्टीट्यूट का नाम, जो भी कॉलेज से आप पास आउट है वो, कंट्री यहाँ पे इंडिया डालना है, और ग्रेजुएशन डेट या फिर डिप्लोमा का डेट जब आपने डिप्लोमा किया है तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप अपने हिसाब से मार्कशीट में देख करके इसको डाल दें। वो डालने के बाद नेक्स्ट जो है सेव के बटन, सॉरी अप्लाई के बटन पे क्लिक करते हैं। जैसे आप अप्लाई के बटन पे क्लिक करेंगे आपको एक ईमेल आ जाएगा कॉन्फर्मेशन कि ये देखिए आ, ये आपका टेट्रा पैक के तरफ से जो है वो ईमेल आ गया है कि आपने Assistant Engineer प्रोडक्शन की रिक्रूटमेंट के लिए आप अप्लाई कर चुके हैं। और जो भी है उसके बाद our recruiting team will be review the application and reach out the short listed candidate, meanwhile take a look, मतलब जो भी कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड होंगे उनको कांटेक्ट किया जाएगा। यहाँ पे ये आपको ईमेल आ जाएगा, आपको जो है एक आईडी भी मिल जाएगा। और उसके बाद जब आप पूरा प्रोसेस कर लेंगे, यहाँ से आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपने जो जॉब के लिए अप्लाई किया है उसका स्टेटस क्या है। ऐसा आपके पास लॉगिन करने के बाद ऐसा ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पे जॉब अप्लाइड में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपने Assistant Engineer के लिए अप्लाई किया है। We are currently reviewing all application, आपने जब भी अप्लाई किया वो डेट आ जाएगा और वो आपका जो एप्लीकेशन है वो चेक करेंगे। और अगर आप सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या फिर उनका जो नीड है वो आप सेटिस्फाइड करते हैं तो आपको कांटेक्ट किया जाएगा। तो इस तरह से आप इसका फॉर्म को भर के और इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें और कोई भी सवाल हो तो इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं।